हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टू स्टूडी 24 तो डीवी एक्सपिरियंस जैसा कि आपको पता है मैं शेयर करती ही हूँ ठीक है काफी सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी प्लेलिस्ट में MTS की कि डीवी वेच्चों का कैसा हो रहा है कुछ डिपार्टमेंट का आपको पता ल तो मैं आपको बताने वाली हूँ और मद्रदेश का आपको याद होगा पोस्टल असिस्टेंट वाला था इसके बारे में भी बात करेंगे कि कहां पर क्या इसव हो रहा है और जैसा कि आपने थांगिनल ने देखा होगा कि बच्चों को रिजेक्ट किया गया है तो च्या इशु हुआ है वो सब हम लोग डिसकस करेंगे पूरी वीडियो को एंड़ तक देखेगा ताकि आप यह मिस्टेक ना करें और आपको रिजेक्ट ना किया जाए ठीक है सारी डिटेल्स हैं आप लोग अच्छे से वीडियो को देखे हैं ज्यादा से ज्यादा आपको शेयर करना है ताकि और वच्छे तक भी इंफॉर्मेशन पहुंच पाए और वो भी इस मिस्टेक करने से बच जा कास्ट सर्टिफिकेट में यहां पर क्रूशल डेट की बात करते हैं कास्ट सर्टिफिकेट में क्रूशल डेट के बाद का जो है ठीक है क्रूशल डेट की बात करते हैं कि यही सबसे जादा कोईरी रहती है और इसी में इशू होता भी है तो क्रूशल डेट के अगर बाद क भी कास्ट वाला हो रहा है तो वो लोग accept कर रहे हैं उनको नहीं मतलब है कि क्रूशल डेट के बाद का है या नहीं है वो लोग बिल्कुल बस यह देख रहे हैं कि आपका सही है सब कुछ नेम अगारा का सेटिफिकेट उन्हों ने देखा कि हाँ चलिए इस साल का कोई दिक्क क्रूशल डेट के बाद का भी ठीक है तो चिंता मत करिए जरूर लेकर जाईए बाइचांस उन्होंने मांग लिया तो ठीक है नहीं मांगेंगे तो बहुती अच्छी बात है क्योंकि इनका नहीं वांगा गया था ठीक है और इन्होंने और भी कैंडिट्स का देखा तो वह कोई ऐसा रिजेक्शन या वहां पर प्रोविजनल कुछ भी नहीं हो रहा है मतलब उन्होंने पुरंट एक्सेप्ट कर लिया बस सेंटल फॉर्मेट आपका होना चाहिए टैन की मांग शीर से जाधा चीज़ें पूछ चेक कर रहे हैं बस चेक करा और कुछ नहीं कोई दिक मिलेगा इतना लंबा सफर जो वो तै करके आए हैं कुछ उनकी छोटी सी मिस्टेक की वजह से उनको रिजेक्ट कर दिया गया मिस्टेक क्या है ठीक है एक कैंडिडेट जो बच्चे मतलब दो जो आपके रिजेक्ट हुए थे जितना मुझे अभी तक पता लगा है जो बच चीजें कांफिर्म करके तभी वीडियो को बनाती है तो यहां पर क्या हुआ है एक केंडिडेट के ओविसी में क्या था मुधर नेम में मिस्टेक थी ठीक है अच्छे जह समझेगा मुधर नेम में मिस्टेक थी दूसरा एक की मांग शीट में दूसरा एक की मांग शीट में father name की error थी तो यहाँ पर क्या कहा गया जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर कोई by chance error होती भी है या by chance आप F.E.D.P. नहीं लेकर जा पाए तो वो आपको time देते हैं 6-7 दिन का academic time आराम से आपको मिलेगा तो दोनों ही कैंडिडेट्स को टाइम दिया गया गया चैसाथ दिन का टाइम दिया गया और फिर उन लोगोंने क्या कर रहा है उन्होंने बोला कि आपका सब कुछ ख्लियर हो जाएगा लेकिन कुछ रिजन्स की वज़ा से जो भी मैंने बच्चों से बात करी उन्होंने का मैं आफिडेविट नहीं बन पाया ठीक है वहाँ पर एफिडेविट उन्होंने नहीं बना और कुछ फेस्टिवल भी शायद चल रहा था उस टाइम पर तो वह एफिडेविट नहीं हुआ और उनका ज जैसा बताया कोई फेस्टिवल चल रहा था और लोग नहीं बना रहा है और ये जो कंडिडेट है वो भी कोई वैलेड पões लो लेख नहीं दे कंडिडेविट नहीं दे पाये तो इनलों ही कंडिडेट को उन्होंने रिजेक कर दिया उन्होंने बोला आपका टाईम पीरिये और वो जो ऐसा नहीं है कि वह बहुत रूडली प्येव कर रहे हैं मतलब पॉलाइट वे में उन्होंने बताया ठीक है बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ भी गए थे तो उन्होंने पॉलाइट वे में समझाया कि अभी आपकी एज कम है और मतलब ऐसा नहीं है कि आपको देखे जाते हैं कि कोई तो नहीं है या कुछ नहीं है तो कैंडिडेट का पूरा सेलेक्शन होने के बावजूद वो क्यूंकि डो दिन लेट पहुंचे और एफिडेविट उनका नहीं बन पाया तो उन्हें रेजेक्ट कर दिया गया और सेम उनके साथ एक और किया करें किया मेरी मार्क शीट में सब कुछ तही है सारे नेम सही है या मेरे पास का सट्पिकेट जो है वह सब सही है सैंटल format में center format में तो आपका होने ही चाहिए ठीक है और कोई एरर तो नहीं है mother name में father name में या crucial date से पहले है देगे कोई form आता है तो 20 से 25 दिन का आपको time मिलता है ठीक है 20 से 25 दिन का आपको time दिया जाता है form filling के लिए sufficient time है अगर कोई भी error आपका है मतलब OBC अगर आपका नहीं बनाया SCST नहीं बनाया तो आप आराम से इस period में आपका बन सकता है तो वो क्या हो जाएगा crucial date से पहले का बन जाएगा अगर नहीं भी आपका है ठीक है आप लेट भी पहुंचेंगे अफिडेविट लेकर तो भी एक्सेप नहीं करेंगे मतलब उन्होंने कहाया मुझे इसी time period में आपको भिजवाना है तो time period का विशेज ध्यान रखा जाए ठीक है विशेज ध्यान रखा जाए कि time period में आपको सारी चीज़ें करनी हैं तो इनको सिर्फ एक दो दिन डिले हुए और यह नहीं इनको लिया गया क्योंकि वह order थे और जो लोग ले रहे थे डीवी वह भी सेलेक्टेड ही थे मतलब जहां पर नीजेड है वहां पर एफिडिवीट पहले से बनवा लीजे ताकि आपको भी इसी तरीगी का प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े तो एक इंपॉर्टन अपडेट थी जो मैंने सोचा आप लोगों को मैं शेयर करूं जिन भी बच्चों का डीवी है देखिए जो भी अपडेट होती है मैं तुरंत आप लोगों को शेयर करती हूं ताकि आपण को मिस्टेक नकरें आपको पता होने चाहिए तो वीडियो bit और लॉक्त करने सेब दोने से मने ने इस बड़ेड्य इसे चेडियो की थो घ्यावर मैं एक-एक साल लग जाता है, रिजल्ट आने में, फिर जाकर ये जीज़ हो जाती है, तो आपको पहले से ही अपने डॉकिमेंट्स देखने चाहिए, इन्होंने नहीं देखे कि इनके OVC में नेम मिस्टेक है, और एफिडिविट नहीं बना के लेके गए, तभी इनको ऐसा प्र के रिगार्डिंग मैं आपको शेर करती हूँ, कोई भी क्वैरी है, इस नंबर पर आप पॉलिया मेसेज करके पूछ सकते हैं, टेलीग्राम ग्रूप में एड हो जाईएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अगर नहीं एड हो पाएं, मैं आपको डिरेक्ट एड कर दूँगी, बाकी मैं अकाउंटेंट भी हूँ साथ में, तो कोई भी आपका एकाउंटेंट, एकाउंट्स का वर्क हो, आईटिया, जी एस्टी, पीएफ, लोन, एकाउंट्स का कोई भी वर्क आप लोग करवा सकते हैं, अपने फैमली मेंबर्स का या कोई भी है, आप भी फाइल करेंगे, ठीक है, हमाई पूरी टीम है, एकाउंटेंट्स की, मैं ये भी वर्क करती हूँ, और यूट्यूब पर इंग्लिश भी पढ़ाती हूँ, इसी चैनल पर, तो आप लोग इंग्लिश भी पढ़िएगा, बाकी जो हैसे भी कोई भी अपडेट मिलती है, म कि जादा से जादा बच्चों तक ये information पहुंच पाए, तो मिलते हैं फिर आपको next वीडियो में, ऐसे ही कुछ experience लेकर, और बाकी अपडेट्स तो आपको मैं देती रहती हूँ, तो वीडियो को देखते रहे, लाइफ सेशन में जोईन होना मत बूलिएगा रात में, थैंक तो आपको आपको झालिए अपको झालिएगा जीज़ को पाए, तो आपको आपको अपको आपको झालिए।